जै मातादी, अल्टेमेट ग्यान आपका हार्देख स्वागत करता है, आप सभी हमारे अपने प्रोग्राम से जुड़े रहते हैं, इसके लिए भी आपको पहुत पहुत धन्यवाद, माता रानी सदा आपको खुश रखे, मा से आप सभी के लिए प्रार्थना करते हैं, दोस्तों, कई बार हम पूजा पाठ करते हैं या बाहर जाते हैं, इन दो कामों में खास तोर से स्वरक्षा कौच की अवश्शक्ता होती हैं, कई बार हम कोई मंत्र करते हैं या पूजा करते हैं, कई बार हम सोच लेते हैं कि कोई अनिष्ठ ना हो जाए या कोई बाधा ना आए, इसके लिए कोई ना कोई स्वरक्षा कौच होना जाहिए, तब आपके लिए आज हम पक्का स्वरक्षा कौच बताएंगे, पक्का स्वरक्षा का उच्छानुमान जी का, आप यदि लगा कर बैठते हैं, किसी भी प्रकार की पूजा करते हैं, तब आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, और आपकी पूजा सफल होगी, इसी प्रकार से आप यदि घर से बाहर जा रहे हैं, और आपका कोई ऐसा काम, जो किसी की वज़े से रुका हुआ है, एक तरीके से उसे आप अपना शत्रु ही मानी, अब वह काम निकलवाने के लिए, या कोई शत्रु आपका नुक्सान ना पहुचाए, इसके लिए, आपके हर प्रकार की सुरक्षा के लिए, आप जा रहे हैं, आप वाहन से जा रहे हैं, सुरक्षित खर लोट करके आएं, इसकी लिए, आप अपने खर से ही सुरक्षा कवच, हनुमान जी का लगा करके चलें, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी, आपकी यात्रा भी सफल होगी, और आपके कारिये भी सारे बनेंगे, और किसी भी प्रकार की, राष्टे में कोई नकारात्मक चीजे होंगी, वह भी आपके साथ नहीं लगेंगी, अब मैं आपको बता देता हूँ, बड़ा आसान सा मंत्र है, विधी के साथ जरूर कर लेना, थोड़ी सी पीली सर्सों ले आना, लाकर के अपने पूजा स्थान में रख लेना, एक पचास ग्राम ही ले आओगे, तो बहुत रहेगी, अब आपने पूजा स्थान में पीली सर्सों रख दिया है, किसी भी दिन ले आना, किसी भी दिन रख देना, इसमें कोई आवशकता नहीं है कि किस दिन करना है, रखने के बाद, यदि आप किसी भी प आसन पर बैठते हैं, तब आप थोड़ी सी अपनी पीली सर्सों अपने हाथ में ले ले, अब दोनों उंगलियों और अंगुठे के बीच में ही ले ले, जितनी आती है, अब इनके बीच में लेने के पस्चात, आपने इसे क्लोक वाइस घुमाना है, जैसे घड़ी चलती ह ऐसे उस पीली सर्सों को घुमाते हुए थोड़े थोड़े छोड़ना है, दो दो चार चार दाने छोड़ते रहना, बस ऐसे करते हुए घुमाते रहना, दो दो चार चार दाने छोड़ते रहना, और अब जब इस प्रकार से आप छोड़ते रहते हैं, तो इसके साथ में हन प्रणुमान जी का यह मंत्र पढ़ना है उम स्री राम दूताय वज्र देहाय देवारी दरपाप हम वायू सुत आत्मने नमामी सर्व रक्षा कुरू प्रभो बहुत आसान मंत्र है पर है बड़ा पावर फुरू आप इसे मंत्र को बोलते हुए आप अपनी पीली सर्वों क्लोक वाइज घुमाते हुए छोड़ते रहिए आप कैसा भी पाठ करें पूजा करें शिद्धी करें मंत्र शिद्धी करें कोई भी परेशानी नहीं आएगी यह पक्कास रक्षा कवच लग जाएगा अब आप घर से बाहर जाते हैं तब भी आपने इसी प्रकास से करना है बैठ कर करें बैठ कर कर लें किसी विस्तान पर तब आप जाते हुए खड़े खड़े करें खड़े खड़े भी कर सकते हैं जब आप घर से बाहर जाते हैं पर करना आपने यह घर के अंदर ही है आप खरके अंदर से जब बाहर जाएं तो यह है प्रियोग घर के अंदर ही करना है चाहे खड़े हो करके कर लें थोड़ी सी पीली सरसों ले लें और इस प्रकार से सीधे घुमाते विए और इस मंतर को बोलते रहें अब आप पूछेंगे कि हमने यह मंतर कितनी बार बोलना है दोस्तो एक बार मंतर बोलने तो जो अंगूठे और उंगली के बीच में जितनी सरसों आये वह एक मंतर में सारी छोड़ देनी है फिर दूसरा मंतर पढ़ना है फिर यह इसी प्रकार से यह पीली सरसों लेनी है फिर छोड़ देनी है और तीसरे में भी थोड़ी सी ले लेना और इस प्रकार से छोड़ देना तीन मंत्र पढ़ने हैं और यह पीली सर्सों गुमा करके छोड़ना हैं ऐसा अगर कर दिया और करके बाहर चले गए तो समझ लेना पक्का सुरक्षा कवच लग जाएगा दोस्तों छोटे छोटे प्रियोग हैं दोस्तों इतने आसान प्रियोग आपको कहीं नहीं मिलेंगे और जब करोगे तो इनका पूरा फल भी प्राप्त होगा अच्छा लगता है तो अपने यार दोस्तों को बता देना आपके लिए सिर्फ इतना है आप अपने लाइक का ध्यान रखें शीज फिर मिलते हैं दोस्तों नए अंक के साथ तब तक के लिए चैमाता दी